हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे लेटेस्ट पैटर्न के Spotting Error के कुछ क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस सभी banking exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ये करंट ट्रेंड के क्वेश्चन हैं और इस तरह के क्वेश्चंस सभी banking exams में इस समय पूछे जा रहे हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम देखेंगे। ये है डायरेक्शन पाथ, इस तरह से डायरेक्शंस आएंगे और ये है रियल क्वेश्चंस। तो ये Spotting Error के क्वेश्चंस हैं। देखिए, पहले क्या होता था, एक सेंटेंस में एक एरर पूछी जाती थी, अभी इस समय दो एरर पूछी जा रही हैं और कुछ banking exams में आपसे तीन एरर भी पूछ सकते हैं। तो इसके लिए आपका, आपके कॉन्सेप्ट्स काफ़ी अच्छे होने चाहिए और आपकी रीडिंग हैबिट काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। अब देखिए, थोड़ा सा यहाँ पर मैं Pre और Mains एग्जाम के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि Pre में आप स्पीड को मेंटेन करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप स्पीड को गेन करने की कोशिश करें, और Mains एग्जाम में आपके जो कॉन्सेप्ट्स रहते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो इस, इस बेसिक प्रिंसिपल पर आपको अपनी प्रिपरेशन करना है। चलिए अब देखते हैं इस क्वेश्चन को। The novel P S I love you by Cecilia Ahern is famous for its. देखिए, फेमस फॉर इट्स, क्या ये इट्स सही लिखा है यहाँ पर? इस इट्स को ध्यान से देखिए, इन दोनों इट्स में क्या अंतर है। यहाँ पर मैं आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा। देखिए, जिसमें ये अपोस्ट्रोफी एस लगा रहता है, ये होता है it is का शॉर्ट फॉर्म, लेकिन यहाँ पर it is का शॉर्ट फॉर्म आपको नहीं चाहिए, आपको पोजेशन दिखाना है। फेमस फॉर इट्स थीम, इसकी थीम, मतलब ये जो नॉवेल है ये अपनी थीम के लिए फेमस है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो वर्ड है इसके स्थान पर आप, आप यहाँ पर बोलेंगे बिना, जिसमें, जिसमें एस नहीं लगा रहता, ये वाला इट्स, ये वाला इट्स बोलेंगे आप यहाँ पर, ठीक है। तो एक तो इसमें ये गलती हो गई इट्स थीम, यानी ये किस पार्ट में गलती है, ये है बी पार्ट में गलती, ठीक है। अब एक एरर आपको और देखनी है। And even a film was adapted in the same lines. देखिए यहाँ पर एक, एक इडियमेटिक एक्सप्रेशन आया है, यहाँ पर ये है in the same lines, actually ये होता है on the same lines. On the same lines का मतलब है किसी, किसी की, जैसे एक गाना होता है, जैसे एक मूवी होती है, जैसे एक थीम होती है, तो उसी पैटर्न पर, ठीक है, ऑन द सेम लाइन मतलब उसी कॉन्सेप्ट पर या उसी पैटर्न पर, सेम पैटर्न पर किसी चीज को फिर से बनाना, ऑन द सेम लाइंस का ये मतलब होता है। तो यहाँ पर इन द सेम लाइंस के स्थान पर यहाँ पर आएगा ऑन द सेम लाइंस, यानी यहाँ पर एक तो सी हो गया और एक आपका बी हो गया, यानी बी और सी इसमें आपका आंसर होगा। तो आपका आंसर होगा सेकंड। इस तरह के क्वेश्चंस बैंक CLERK एग्जाम में Pre और Mains दोनों में ही आपसे पूछे जा सकते हैं और काफ़ी ट्रेंडिंग ये क्वेश्चन है, लेकिन इसमें दो के स्थान पर आपसे तीन एरर्स भी पूछी जा सकती हैं, एक सेंटेंस में तीन एरर्स। तो उन एरर्स को आप तभी कर पाएंगे जब आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। पूरा वीडियो क्लास देखिए, इसमें काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स मैं आपको बताऊंगा।
और ये है question number second, the labour union can not put forth forward. देखिए the labour union can not सही लिखा है, लेकिन यहाँ पर ये जो फ्रेजल वर्ब है पुट फोर्थ, इसके आगे फॉरवर्ड लगाने की जरूरत नहीं है। पुट फोर्थ का मतलब किसी चीज को प्रपोज करना या रखना। The union can not put forth the sorry the labour union can not put forth, यहाँ पर यहाँ पर ये भी गलत है एक्चुअली, देयर डिमांड क्यों होगा यहाँ पर, यहाँ पर इट्स डिमांड होगा, देयर डिमांड, लेकिन एक गलती इसमें निकल चुकी है। Unless all the decision makers in the union do not, unless के साथ डू नॉट नहीं आएगा यहाँ पर। तो इसमें एक तो ये बी हो गया और एक ये हो गया डी, तो इसमें आपका आंसर है बी डी। ठीक है, अनलेस के साथ हम डू नॉट का प्रयोग नहीं करेंगे क्योंकि अनलेस अपने आप में एक निगेटिव वर्ड है, अनलेस का मतलब होता है इफ नॉट. चलिए देखते हैं next question, when one talks, one यहाँ पर सिंगुलर है तो इसके साथ टॉक्स जो है ये सही है, क्योंकि यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब में भी हम एस लगाते हैं। When one talks about sanitation, cosmetic and superficial measures such as photo ops, celebrities and political figures, cleaning roads do not help the main cause. इस सेंटेंस का मतलब क्या है कि when one talks about sanitation, जब हम सैनिटेशन या साफ सफाई की बात करते हैं तो जो सुपरफिशियल मेजर्स हैं, जो ऊपर ऊपर से हम उपाय करते हैं कि सेलिब्रिटीज़ से किसी रोड को साफ करवा दिया या सेलिब्रिटीज़ के सेलिब्रिटीज़ से संबंधित जो चीज़ें होती हैं सुपरफिशियल, ठीक है, उनके एक फ़ोटो शीट करा दिया, उसको अखबार में छाप दिया, उस तरह की चीज़ें काम नहीं करती, इफेक्टिव नहीं रहती। तो when one talks about sanitation, cosmetic and superficial measures, measures मतलब उपाय, such as photo ops of celebrities and political figures, cleaning roads, क्या यहाँ पर डू नॉट सही है? डू नॉट सही है यहाँ पर, सेलिब्रिटीज एंड पॉलिटिकल फिगर्स क्योंकि लिखा हुआ है यहाँ पर, celebrities and political figures cleaning roads do not help the main cause, ये सेंटेंस सही है और इसमें आपका आंसर होगा नो एरर। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट से संबंधित आप मेरे ब्लॉग्स भी पढ़ सकते हैं एग्जामिनी डॉट इन वेबसाइट पर, यहाँ पर फुटर में इसका वेबसाइट का नाम दिया है एग्जामिनी डॉट इन, इस वेबसाइट पर आप मेरे ब्लॉग्स भी पढ़ सकते हैं, तो उनसे भी आपको काफ़ी हेल्प होगी। और यदि आप प्रोफेशनल गाइडेंस लेना चाहते हैं इंग्लिश सेक्शन में, आपको लगता है कि इंग्लिश सेक्शन की वजह से आपका सिलेक्शन रुक रहा है, तो इसके लिए आप हमारे ई कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। The college is holding a special lecture for their students. अब देखिए यहाँ पर कॉलेज कैसा है, यहाँ पर ये देयर जो आ रहा है ये किसके लिए आ रहा है? Their student मतलब उनके स्टूडेंट। किन के स्टूडेंट की बात हो रही है यहाँ पर? इस कॉलेज के स्टूडेंट की बात हो रही है। और कॉलेज कैसा है? कॉलेज है सिंगुलर, तो इसलिए यहाँ पर हम देयर के स्थान पर हम बोलेंगे इट्स स्टूडेंट्स, इट्स स्टूडेंट हम यहाँ पर बोलेंगे यहाँ पर, ठीक है। And teachers so that they might get enlightened about economic problem in the country. अब ये प्रॉब्लम तो है इसमें एक, ये तो एक सिंपल एरर है, लेकिन दूसरी एरर क्या है वो थोड़ी सी ट्रिकी है। वो एरर क्या हो सकती है? वो एरर है इसमें, इसमें माइट ना आते हुए इसमें आएगा मे, क्योंकि यहाँ पर हम एक प्रोबेबिलिटी बता रहे हैं कि एक लेक्चर, जब स्पेशल लेक्चर लिया जाएगा तो उससे टीचर्स और स्टूडेंट इनलाइटन होंगे, उनको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो इसमें प्रोबेबिलिटी जो है वो वो एक एक सब्सटेंशियल प्रोबेबिलिटी है, यहाँ पर ना के बराबर प्रोबेबिलिटी नहीं है, ठीक है। माइट का मतलब तो होता है वन परसेंट, मे का मतलब होता है थर्टी टू फोर्टी परसेंट। तो यहाँ पर एक सब्सटेंशियल प्रोबेबिलिटी है, हम ना के बराबर प्रोबेबिलिटी की यहाँ पर बात नहीं कर रहे हैं। माइट आता है, माइट का मतलब होता है हो सकता है ऐसा हो, लेकिन यहाँ पर हो सकता है ऐसा हो नहीं है, यहाँ पर तो ऐसा होगा ही होगा, क्योंकि जब स्पेशल लेक्चर लगेगा तो उससे टीचर्स और स्टूडेंट इनलाइटन होंगे और उनको नॉलेज मिलेगी। तो माइट का प्रयोग थोड़ा सा यहाँ पर गलत है, हालांकि स्पोकन इंग्लिश में ऐसे बोला जा सकता है, लेकिन ग्रामेटिकली ये गलत है। तो यहाँ पर एक तो हुआ बी और एक हुआ आपका सी, तो बी सी इसमें आपका सही आंसर है। इस तरह के क्वेश्चंस में आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं यदि आपकी पढ़ने की स्पीड अच्छी है, ठीक है। The theory of relativity given by Einstein is so complicated. So के बाद जब हम बोलते हैं जैसे so dull, so tired, he so old, तो उसके बाद हम डिग्री दिखाने के लिए कि उसका इफेक्ट दिखाने के लिए उस एडजेक्टिव का, जैसे हम बोलते हैं कि जैसे मैं बोलूं कि the question was so easy that everybody could do it, मतलब क्वेश्चन इतना सरल था कि हर कोई इसको कर सकता था। तो इफेक्ट हम दिखाते हैं दैट के थ्रू, तो सो के साथ दैट एक्चुअली आता है। Albert Einstein is so complicated that, यहां पर आएगा that, that we can not describe. अब यहां पर हम <clears throat> किसकी बात कर रहे हैं? अल्बर्ट आइंस्टाइन की थ्योरी की बात कर रहे हैं जो कि सिंगुलर है। We can not describe what, we can not describe it, तो यहां पर आएगा इट. यानी इसमें एक तो डी गलत है और एक सी गलत है, सी और डी इसमें गलत है, तो आपका आंसर होगा यहां पर थर्ड।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, even if he had been driving more slowly it. देखिए ये पास्ट परफेक्ट टेंस है, पास्ट परफेक्ट टेंस में हम हैड के साथ, हैड या हैड हैड बीन के साथ हम वुड हैव बीन लगाते हैं, हम विल हैव बीन नहीं लगाते। तो यहाँ पर आ जाएगा would have been quite impossible और यहाँ पर आ जाएगा टू अवॉइड। ठीक है, तो डी एक गलत है और एक सी गलत है, सी और डी इसमें गलत है, तो इसका आंसर होगा आपका फोर। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, as economic restructuring in central and eastern Europe progresses, an estimated 15 million people may find themselves out of work. ठीक है, ये सेंटेंस में कहाँ गलती लग रही है? एन इकोनॉमिक सही है, an economic restructuring in central and eastern Europe progresses, जैसे जैसे सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप में इकोनॉमिक रीस्ट्रक्चरिंग प्रोग्रेस करेगी, ठीक है, तो उससे an estimated 15 million people may find themselves out of work, 15 million लोग अपने आप को आउट ऑफ जॉब पा सकते हैं या हो सकते हैं। तो फर्स्ट सेंटेंस जो है इसमें प्रेजेंट सिंपल टेंस में लिखा है और दूसरा सेंटेंस इसमें मे के साथ या कैन के साथ लिखा है, तो ये स्ट्रक्चर जो है ये सही है। तो ग्रामेटिकली और कॉन्टेक्स्ट वाइज ये सेंटेंस सही है, इसमें कोई एरर नहीं है, इसका आंसर होगा no error. Question number eight देखते हैं, the secretary of the workers union remark that the present government. देखिए यहाँ पर जब हमने पास्ट टेंस की बात की है तो यहाँ पर भी पास्ट टेंस होना चाहिए, यहाँ पर हो जाएगा was, was so selfish that it cared very little about solving solving no one else's problem. No one no one else's की मतलब है, देखिए लिटिल जो है एक नेगेटिव वर्ड है, ठीक है, लिटिल के साथ नो वन नहीं आएगा, ये दोनों नेगेटिव वर्ड हो गए। यहाँ पर लिटिल के साथ आप एनी लगा सकते हैं, डबल नेगेटिव नहीं आएगा। It cared very little about solving anyone else's problem. ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है और काफ़ी स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। लिटिल एक नेगेटिव वर्ड है और दो नेगेटिव वर्ड हम साथ में नहीं रखते, जैसे अनलेस और नॉट को हम साथ में नहीं लगाते, उसी तरीके से लिटिल और नो वन को हम साथ में नहीं लगा सकते। नो वन के स्थान पर हम यहाँ पर एनी वन लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें एक तो हो गया आपका सी और एक हो गया डी, ये सी में है और ये है आपका डी में, सी डी। तो ये सेकंड आपका यहाँ पर आ, सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। When a man is so busily engaged, engage का मतलब भी होता है किसी चीज़ में व्यस्त होना। बिजीली आप लगा सकते हैं क्योंकि इंगेज्ड यहाँ पर एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव से पहले आप एडवर्ब लगा सकते हैं इसको इसको इंटेंसिफाई करने के लिए। मैन से पहले ए लगा है जो कि सही है। When a man is so busily engaged that, यहाँ पर सो के साथ दैट लगा है तो ये एक सही है। ही का प्रयोग यहाँ पर सही है, हालांकि जनरल सेंस में बात हो रही है, मैन वुमेन दोनों के लिए ही बात हो रही है, लेकिन यहाँ पर हम मैस्कुलाइन जेंडर को प्रेफर करते हैं। जब हमें जेंडर नहीं पता होता कि मैस्कुलाइन या फेमिनिन है तो हम मैस्कुलाइन को प्रेफर करते हैं। That he can not attempt, can not के बाद अटेम्प्ट सही है, फर्स्ट फॉर्म आएगा। Anything else we say he has his hands full. जब एक व्यक्ति किसी किसी एक्टिविटी में बिजी रहता है, बिजीली इंगेज रहता है और इतना बिजी रहता है कि उसके पास किसी और चीज़ को काम करने का वक्त नहीं मिलता, तो हम उस हम बोलते हैं कि उसके हैंड्स फुल हैं। ठीक है, ये इस सेंटेंस का मतलब है। We say he he has his hands full. काफ़ी अच्छा ये सेंटेंस है और इसमें नो एरर है, इसमें कोई एरर नहीं है, ये स्ट्रक्चर जो है ये सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। The smugglers which had, smugglers actually persons हैं और पर्सन्स के साथ हम विच नहीं लगाते, तो एक तो इसमें ए गलत हो गया। Stash the treasure, stash the treasure मतलब खजाना, ट्रेजर का मतलब होता है खजाना, स्टैश का मतलब वहां पर जमा करके रखना किसी चीज को, उसको हम बोलते हैं stash. Stash the treasure on the island went back again because they thought they can now, can नहीं आएगा यहाँ पर क्योंकि पास्ट टेंस की बात हो रही है इसमें, तो यहाँ पर आ जाएगा कुड और यहाँ पर आ जाएगा हु, यानी ए और डी यहाँ पर सही आंसर है आपका। ठीक है, आपका आंसर होगा फोर्थ। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। I hope आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे और इस तरह के क्वेश्चंस की मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस आपको इस चैनल पर करवाऊंगा। यदि आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं English Advantage चैनल पर, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलें टाइम पर। इसको लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट जरूर बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि मुझे पता पड़े कि आपका आपको ये कैसा लगा। और इस तरह के वीडियो क्लासेस मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में इस इस चैनल पर अपलोड करता हूँ, इनको आप रेगुलरली देखें। और यदि आप इंग्लिश सेक्शन में प्रोफेशनल गाइडेंस लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे ई कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आप हमारी वेबसाइट examiny.in पर इन कोर्सेज को देख सकते हैं और पूरा इंग्लिश सेक्शन इसमें कवर होता है, pre, mains, GD and PI.
और इसमें 24 बाई सेवन आपको गाइडेंस दिया जाता है व्हाट्सएप के थ्रू और कॉलिंग के थ्रू, और पूरी इंग्लिश प्रिपरेशन आप इन ई कोर्सेज के थ्रू आप कर सकते हैं। तो इनको आप यदि ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे मैं लिंक दूंगा और वहाँ से बैंक PO के लिए और बैंक CLERK के लिए आप कोर्सेज, इंग्लिश के, इंग्लिश सेक्शन के लिए कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.